टिटनस तंत्रिका तंत्र को अफेक्ट करने वाली एक बीमारी है। इसको आम भाषा में धनुषंकार या आ, कुछ लोग lockjaw के नाम से भी जानते हैं, तो या कभी-कभी इसको धनुस्तंभ भी कहा जाता है। अब इसका जो है नाम से हमें पता चल रहा होगा कि धनुस्तंभ या धनुषंकार का अभिप्राय यह है कि मरीज का शरीर जो है धनुष के आकार का हो जाता है। lockjaw से अभिप्राय यह है कि मनुष्य का जो जो पेशेंट होता है उसका जबड़ा बिल्कुल लॉक हो जाता है। मैसेटर मसल्स होती हैं जो चेहरे के दोनों तरफ पाई जाती हैं, जो जबड़े को संचालित करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, उनका स्पाज्म हो जाता है। स्पाज्म हो जाने की वजह से जबड़ा टाइटली बंद हो जाता है और अच्छे से खुलता नहीं है। इसके अलावा अब अगर हम इसके कारण पे विचार करें तो यह एक्जोटॉक्सिन्स की वजह से होने वाली बीमारी है। क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी नाम का बैक्टीरिया होता है जो कि टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करता है और उसकी वजह से तंत्रिकाओं पे असर पड़ता है और मरीज को यह बीमारी होती है। lockjaw इसलिए कहा जाता था क्योंकि इसके लक्षण जो है चेहरे से शुरू होते हैं और फिर नीचे की तरफ प्रोग्रेस होते हैं। जो मांसपेशियां होती हैं वो अकड़ जाती हैं, उसमें तनाव हो जाता है जिसको हम स्पाज्म कहते हैं। सबसे पहले जनरली जो सबसे अच्छे से दिखने वाली जो मांसपेशी है वो जबड़ा होता है। फिर इसके बाद गले की मांसपेशियां अकड़ जाती हैं, जिसकी वजह से मरीज को खाने में, खाना निगलने में दिक्कत होती है और सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। फिर ये बीमारी धीरे-धीरे जो है नीचे की मांसपेशियों में अकड़न पैदा करती है, तो मरीज का शरीर बिल्कुल पीछे की तरफ ऐसे तन जाता है और वो धनुष के आकार का हो जाता है। जब फुल ब्लोन जो जनरलाइज्ड बीमारी होती है उसमें जो है पूरा शरीर धनुष के आकार का हो जाता है और यह काफ़ी पेनफुल होता है। तो लक्षण में मसल्स का स्पाज्म, शारीरिक दर्द बहुत ज़्यादा होना और सांस लेने में कठिनाई, ऑटोनॉमिक डिसफंक्शन जैसे हार्ट रेट बढ़ सकती है, हार्ट रेट कम हो सकती है, सांस लेने में दिक्कत मैंने पहले ही बता दिया, और इसके अलावा जो है ब्लड प्रेशर भी कई बार कम हो जाता है। क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी नाम का बैक्टीरिया होता है जो कि एक्जोटॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, जो कि हमारी तंत्रिकाओं से होकर के स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन तक पहुंच जाती हैं और उसकी वजह से लक्षण आते हैं। जो मांसपेशियों में तनाव को नियंत्रित करने की क्षमता होती है ब्रेन के अंदर, उसका कहीं ना कहीं अगर हम मोटे तौर पे देखें तो उसका लॉस हो जाता है और उसमें तनाव बढ़ जाता है। अब इसमें जो हमारे जानने योग्य ये तो हुई पैथोफिजियोलॉजी जिसको कहते हैं उसकी बात। हमारे जो जानने वाली चीज़ है कि हमारे पास क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी इन्फेक का इन्फेक्शन कैसे होगा, वह बैक्टीरिया हमारे शरीर में कैसे पहुंचता है। अब मान लीजिए आपको कोई चोट लग गई जिसमें कोई वेजिटेटिव ऑब्जेक्ट जैसे कि कुछ फॉरेन ऑब्जेक्ट फंस गया, उसके ऊपर जो है क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी बैक्टीरिया पाया जा सकता है। कहीं पे कोई डीप कट हो गया, उसमें जो सॉइल्ड है, जो उसमें गंदगी फंसी हुई है और आप उसको अच्छे से नहीं साफ़ कर पा रहे हैं, उसमें क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी बैक्टीरिया रह सकता है। हमने तो ऐसा भी देखा है कि कुछ लोगों के कान के अंदर भी फोकस मिला है जिससे क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी के एक्जोटॉक्सिन्स वहाँ रिलीज हुए और हम शुरू में आश्चर्यचकित थे कि इसको तो कहीं कोई चोट नहीं लगी, क्या हुआ। फिर अंत में पता चला कि इसका फोकस जो है कान के अंदर ग्रो करने वाला क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी बैक्टीरिया है। तो बेसिकली जो ये बैक्टीरिया है यह एनवायरनमेंट में बहुत सारी सरफेसेस पे, बहुत सारी जगहों पे पाया जाता है। तो जब भी हम किसी गंदे ऑब्जेक्ट से जनरली चोट लगती है या गहरा घाव होता है और वो किसी वजह से सॉइल हो जाता है, उसमें सॉइलिंग हो जाती है, तो इस बात की संभावना बहुत प्रबल हो जाती है कि उसमें क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी हो और एक्जोटॉ वो ग्रो करे, एक्जोटॉक्सिन प्रोड्यूस करे और आपको टिटनेस हो जाए। टिटनेस बिल्कुल ख़तरनाक होता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह इसमें इतना ज़्यादा ये पेनफुल भी होता है मरीज़ के लिए और इसका जो स्पाज्म है उसकी वजह से पेशेंट को निगलने में, मुंह खोलने में इस तरह की दिक्कतें हो सकती हैं। मुंह खोलने में दिक्कत होगी, निगलने में दिक्कत होगी तो पेशेंट जो है अपना ओरल सिक्रीशन कई बार सांस की नली में जा सकता है, जिसकी वजह से निमोनिया जैसी बीमारी हो सकती है, वह एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो सकती है। बहुत ज़्यादा स्पाज्म की स्थिति में, मसल्स में बहुत ज़्यादा तनाव हो जाने की स्थिति में यह सांस लेने की प्रक्रिया को अनियमित कर सकता है, उसमें प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हमारा एयरवे यहाँ से ऊपर से शुरू होता है और नीचे लंग्स तक जाता है, तो कहीं ना कहीं यह एयरवे को कंप्रोमाइज़ करके भी ख़तरनाक साबित हो सकता है। बहुत ज़्यादा स्पाज्म हो जाने की वजह से कई बार क्या होता है कि आ, मसल्स की लिसिस होने लगती है, मसल्स का ब्रेकडाउन कुछ हद तक हो सकता है। उससे जो रिलीज होने वाले अवयव हैं जिसको मायोग्लोबिन कहते हैं, वो किडनी पे असर डाल सकते हैं। मल्टीपल कॉजेज हो सकते हैं जिसकी वजह से यह एक लाइफ थ्रेटनिंग डिसऑर्डर हो सकता है। पेनफुल तो बहुत होता है और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट इन्वॉल्वमेंट है जिसकी वजह से पेशेंट के जीवन पे बात आ सकती है, वह रेस्पिरेटरी सिस्टम का इन्वॉल्वमेंट है।
टिटनेस का इलाज सबसे पहले तो अगर आपको चोट लग गई है और वह सॉइल्ड है, आप उसको अच्छे से साफ़ करिए, वहाँ पे एंटीबायोटिक वगैरह अप्लाई करना है, उसकी ड्रेसिंग करवानी है। अगर छोटा मोटा घाव नहीं है तो डॉक्टर से सलाह लीजिए, अर्ली स्टेज में वैक्सीनेशन कर लीजिए। बैक्टीरिया इस केस में खुद कुछ नहीं कर रहा है, डायरेक्टली एक्चुअली कुछ नहीं कर रहा है, वह टॉक्सिन प्रोड्यूस कर रहा है जो कि शरीर के अंदर जा कर के हानि पहुंचा रहा है। अब उसके लिए हमारे पास अवेलेबल है एंटीटॉक्सिन। तो अगर किसी को टिटनेस होता है तो उसको एंटीटॉक्सिन दिया जा सकता है जो कि हॉस्पिटलाइज सेटिंग में ही एक्चुअली दिया जाता है। अब उसकी लिमिटेशंस ये हैं कि एंटीटॉक्सिन टॉक्सिन को रोक सकता है, उससे बाइंड कर सकता है जो अभी आपकी तंत्रिकाओं से बाइंड न हो चुका हो। तो जो फ्री टॉक्सिन है उसको तो आप रोक लेंगे, बाकी जो आपकी नर्व्स में, तंत्रिकाओं में पहले ही घुस करके इफेक्ट दिखाना शुरू कर चुका है, उस टॉक्सिन को रोकने का कोई तरीका फ़िलहाल नहीं है। फिर ट्रीटमेंट का जो दूसरा पार्ट आता है वो सपोर्टिव, उस टॉक्सिन के जो इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे जो स्पाज्म होता है उसको टैकल करने के लिए हम मेडिसिन्स देते हैं ताकि कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो। और जनरली मरीज को रिकवर होने में फुल ब्लोन टिटनेस से एक महीने का समय तो लग जाता है। पहली बात तो दिया किसको जाना चाहिए यह इम्पॉर्टेंट है। तो जैसा कि हमने बात की कि आ, अगर सॉइल्ड ऑब्जेक्ट से आपको चोट लगी चोट लगी है, घाव गहरा है, उसमें मिट्टी है, साफ सफाई साफ सुथरा घाव नहीं है, इस तरह की कंडीशंस में ये मैंडेटरी हो जाता है। और महत्वपूर्ण बात यह है कि टिटनेस का जो बूस्टर डोज होता है वो 10 साल के अंतर पे लगता है। तो अगर आपको ये नहीं याद आ रहा है कि पिछली बार आपको इंजेक्शन कब लगा था और आपको गहरी चोट लगी है जिसमें जो है सॉइलिंग भी हुई थी, आपको संभावना अच्छी खासी है कि भाई उसमें बैक्टीरिया होगा, तो उस केस में आपको बूस्टर लगवा लेना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको याद है कि 10 साल हो गया होगा मुझे, तो उस केस में 10 ईयर से ज़्यादा टाइम हो गया है तब भी आपको बूस्टर शॉट लगवा लेना चाहिए। कुछ लोग होते हैं जो कि थोड़ा ज़्यादा रिस्क पे होते हैं टिटनेस से, जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, जैसे कि डायबिटीज़ वाले जो पेशेंट्स होते हैं हमारे, कुछ लोग इम्यूनोसप्रेसिव मेडिकेशंस पे होते हैं जो इम्यूनिटी को कमज़ोर करती हैं किसी वजह से, उनमें ये चीज़ और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट हो जाती है, उनके लिए ये चीज़ और मैंडेटरी हो जाती है। जो बच्चे होते हैं उनका एक इम्यूनाइजेशन का शेड्यूल होता है, उसको हमें कायदे से फॉलो करना चाहिए।
मदर का जो एक्सपेक्टिंग मदर्स होती हैं उनका भी इम्यूनाइजेशन का शेड्यूल होता है, उसको हमें कायदे से फॉलो करना चाहिए और सेफ डिलीवरी प्रैक्टिसेस को भी अपनाना चाहिए, जिससे कि हम मदर और बच्चे में भी टिटनेस को प्रिवेंट कर सकें। कोई भी चोट लगती है तो अगर बहुत ही सुपरफिशियल हल्की फुल्की चोट है तो उसको पहले अच्छे से क्लीन करके और उसमें एंटीसेप्टिक या एंटीबैक्टीरियल ड्रग अप्लाई करनी चाहिए। अगर थोड़ा भी डीप है, आपको थोड़ा भी डाउट है तो डॉक्टर की सलाह ले लेनी चाहिए। आवश्यकता के अनुसार आपके इम्यूनाइजेशन स्टेटस के हिसाब से हम आपको बूस्टर शॉट भी दे सकते हैं टिटनेस टॉक्सॉइड का, जो कि आपके शरीर में एंटीटॉक्सिन्स को प्रोड्यूस करेगा और टॉक्सिन के हार्मफुल इफ़ेक्ट्स को टैकल करेगा।